Well hello guys, तो कैसे हो और आप सब। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Lightroom mobile application के एक फीचर के बारे में जिसका नाम है हमारा color spectrum. और गाइस पहले इसी वाले फीचर के जगह पे आप आपको एक और फीचर देखने के लिए मिलता था जिसका नाम था हमारा स्प्लिट टोन, जो आपको बैकग्राउंड और ऑब्जेक्ट को मैच करने में बहुत हेल्प करता था। तो गाइस धीरे धीरे Lightroom mobile application update होते गया और यहाँ पे ये वाला फीचर ऐड किया गया। तो गाइस इस वाले फीचर की क्या खासियत है, इसको कहाँ पे यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है, और गाइस आप इस वाले फीचर को यूज़ करके कैसे आप अपने फोटो को एक अनदर लेवल तक लेके जा सकते हो, आपका पूरा चीज़ इस वीडियो में पता चलने वाला है और सीक्रेट ट्रिक के साथ। तो गाइस चलिए वीडियो को हम लोग यहाँ पे करते हैं स्टार्ट। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। So without any wasting more time guys, let's get started.
यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं Lightroom mobile application के अंदर और गाइस ये रहा हमारा फोटो। तो गाइस मैं आप लोग को इसी वाले फोटो पे कलर को फिल करके दिखाऊंगा कि उस वाले टूल को कैसे यूज करना है और कैसे नहीं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग सिंपल क्या करेंगे, अपने फोटो को स्मूथ करेंगे और अपने फोटो का बेसिक एडजस्टमेंट करेंगे। तो गाइस मैं यहाँ पे क्या क्या करूंगा, अपने हिसाब से हल्का सा एक्सपोजर कर, करूंगा प्लस, और ये जो हमारा कॉन्ट्रास्ट है तो कॉन्ट्रास्ट को मैं लेके जाऊंगा माइनस की तरफ, तो मैं रखता हूँ माइनस थर्टी फोर, इसलिए क्योंकि हम लोग को अपने फोटो को स्मूथ करना है। और ये जो हमारा हाईलाइट है तो हाईलाइट को भी हम हल्का सा हम लोग रखेंगे माइनस। तो आप अपने फोटो के हिसाब से आप अपने फोटो को स्मूथ करना। और ये जो शैडो है हमारा, तो शैडो को हम लोग हल्का सा वापस लेके आएंगे, तो मैं रखता हूँ प्लस फोर। और ये जो व्हाइट है हमारा, तो व्हाइट को मैं सिंपल यहाँ पे क्या क्या करूँगा करूँगा कम, तो मैं रखता हूँ माइनस यहाँ पे नाइन्टी थ्री के आसपास, ठीक है। तो जिससे क्या होगा कि आपके फोटो का मूड भी चेंज हो जाएगा, जो कलर्स हमारी डल पार्ट्स थी वो भी एकदम सही हो जाएंगी और आपकी फोटो स्मूथ भी हो जाएगी। फिर आपको ब्लैक को करना है एडजस्ट, तो ब्लैक को मैं हल्का सा करूँगा प्लस। तो ये देखिए हमारा बेसिक एडजस्टमेंट हो चुका है बिफोर एंड आफ्टर, और हमारी फोटो बिल्कुल एकदम स्मूथ हो चुकी है, डल पार्ट्स जो भी थी वो भी एकदम सही हो गई है। फिर आपको सिंपल यहाँ पे कलर्स में आना है और यहाँ पे आने के बाद आपको अपने फोटो का मूड पहले से सेलेक्ट करना है कि आप कौन से मूड में अपने फोटो को रखना चाहते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ये स्टेप रखना है कि वाइब्रेंस को आपको हल्का सा आपको प्लस रखना है, ठीक है। तो मैं रखता हूँ प्लस थर्टी सिक्स, तो आप अपने फोटो के हिसाब से रखना। और आपको ये जो सिचुएशन है इसको आपको पक्का से पक्का माइनस ही रखना है, आपको प्लस नहीं लेके जाना है, इसको आपको रखना है माइनस ट्वेंटी के आसपास, ठीक है। तो मैं रखता हूँ यहाँ पे माइनस ट्वेंटी टू। और ये जो हमारा टेम्परेचर है और टिंट, ये टेम्परेचर और टिंट से आपको डिसाइड कर लेना है कि आपको अपने फोटो में कौन सा मूड रखना है, मतलब कौन से moody में आप अपने फोटो को एडिट करना चाहते हो। तो जैसे मैं यहाँ पे सिंपल यहाँ पे ऑरेंज में जाना चाहता हूँ, ठीक है। अगर आप पीछे लेके जाओगे तो ये फोटो ब्लू हो जाएगा, इसका टेम्परेचर माइनस हो जाएगा। तो मैं हल्का सा येलो टोन रखना चाहता हूँ इस फोटो में, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपने फोटो का टोन सेलेक्ट करना है कि आप कौन से टोन अपने फोटो में रखना चाहते हैं। फिर आपको सिंपल यहाँ पे ऊपर जाना है मिक्स टूल में, और यहाँ पे जाने के बाद आपको अपने फोटो का बेसिक एडजस्टमेंट करना है। तो हल्का सा मैं क्या करूँगा, लुमिनेंस को यहाँ पे प्लस करूँगा और यहाँ पे सेचुरेशन करूँगा माइनस। फिर मैं जाऊँगा येलो में, तो येलो का मैं सेचुरेशन यहाँ पे प्लस रखूँगा क्योंकि मैंने पहले से ही मूड को सिलेक्ट किया है। फिर मैं जाऊँगा ग्रीन में, और ग्रीन का भी मैं यहाँ पे सेचुरेशन का करूँगा प्लस, और यहाँ पे लुमिनेंस को मैं हल्का सा रखूँगा माइनस।
फिर ये जो मेरा स्काई का कलर है इसको इसका सेचुरेशन में यहाँ पे करूँगा प्लस, और मैं यहाँ पे जाके इसको हल्का सा टील करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ह्यू को लेके जाऊँगा माइनस फिफ्टी थ्री, ये टील हो चुका है। और यहाँ से मैं यहाँ पे सिंपल करूँगा डन। और जब इतना हो जाए तो देखिए आपके फोटो का यहाँ पे मिक्स टू टूल में भी हम लोगों ने अपने फोटो का Color grading कर दिया। अब बिफोर एंड आफ्टर अब आप अपने फोटो का देख सक, सकते हो। फिर आपको सिंपली यहाँ पे ऊपर जाना है इस वाले टूल में, जो हमारा फाइनल ये वाला टूल है जिसके बारे में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो ये जो टूल है इसमें आपको यहाँ पे तीन, यहाँ पे आपको चार सर्कल्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो इसको हम लोग कहते हैं color spectrum, ठीक है। पहले स्प्लिट टोन था बट अब ये हो चुका है color spectrum. तो यहाँ पे आपको सिंपल एक सर्कल देखने के लिए मिलेगा और जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपको एक और ऑप्शन खुला हुआ देखने के लिए मिल जाएगा, जहाँ पे आपको ह्यू और सेचुरेशन देखने के लिए मिल जाएगा। मतलब कि जिन लोगों को ये सर्कल में इस तरीके से जिन लोगों को समझ में नहीं आता है वो यहाँ से ह्यू को और अपने सेचुरेशन को एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया सिंपल बात। तो मैं मैं, मैं आप लोग को समझा देता हूँ कि कैसे इसको यूज़ करना है। तो देखिए आपको सबसे पहले क्या करना है कि आप यहाँ पे आपको शैडो दिख रहा है, मतलब पहला वाला जो हमारा color spectrum है वो शैडो है। तो आप अपना शैडो में कौन सा कलर रखना चाहते हो, ठीक है। तो मैं अपने शैडो में हल्का सा ब्लू रखना चाहता हूँ, तो मैं हल्का सा ब्लू, यानी कि आप अगर इसको अंदर की तरफ लेके आओगे तो आपका कलर ज़्यादा हो जाएगा, और अगर आप इसको बाहर की तरफ लेके जाओगे तो आपका कलर और यहाँ पे कम होगा, ठीक है। जैसे मैं इसको अंदर की तरफ लेके आया तो मेरे को जितना चाहिए मैं उतना ही रखता हूँ। तो ऊपर देखिए आपको दिखा हुआ मिल जाएगा कि ह्यू आपका है टू फोर्टी और सेचुरेशन है आपका सेवेंटी टू, ठीक है। अगर आप चाहो तो यहाँ से भी आप प्लस माइनस कर सकते हो सेचुरेशन को अपने हिसाब से, ठीक है। और ये जो हमारा लुमिनेंस है, लुमिनेंस का मतलब हमारा ये होता है कि आप अपने फोटो में कितना ज़्यादा ब्राइट रखना चाहते हो कलर को और कितना ज़्यादा डार्क रखना चाहते हो, ठीक है। तो मैं हल्का सा ब्राइट ही रखना चाहता हूँ कलर को, तो मैं सिंपल यहाँ पे रखूँगा ट्वेंटी थ्री। और ये ब्लेंडिंग ऑप्शन है, तो ब्लेंडिंग फिफ्टी पे एडजस्ट है। तो ब्लेंडिंग का मतलब क्या हुआ, अगर आप इसको ब्लेंडिंग में प्लस की तरफ लेके जाओगे तो आपकी जो भी कलर्स होंगी वो मिड टोन में आ जाएंगी, ठीक है। यानी कि आपके फोटो के सेंटर में आ जाएंगी, फिर मतलब कि पूरे सेंटर में घूमेंगी इधर उधर, ठीक है। तो हम लोग ब्लेंडिंग नहीं करेंगे, ब्लेंडिंग को हल्का सा हम लोग माइनस रखेंगे जिससे हमारी कलर बिल्कुल भी खराब ना हो। और ये जो हमारा बैलेंस है, बैलेंस हमारा ये हुआ कि आप कितना ज़्यादा मतलब कि रखना चाहते हो, मतलब कितना ज़्यादा और कितना कम अपने फोटो में शैडो में अपने कलर को रखना चाहते हो, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे कि हल्का सा हम लोग यहाँ पे करेंगे माइनस, तो मैं थोड़ा कम रखना चाहता हूँ तो मैं माइनस सेवन रखूंगा। तो उम्मीद कर, करता हूँ कि आप लोग को ये ऑप्शन अच्छे से समझ में आ गया हो। फिर मैं यहाँ पे सिंपल जाऊंगा इस वाले टूल में और मिड टोन में मेरे को कौन सा कलर रखना है, तो मैं मिड टोन में हल्का सा रेड रखूंगा, जिससे हल्का सा ऑरेंज रखूंगा, जिससे सनसेट हमारा अच्छे से एडजस्ट हो जाए, ठीक है। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, हल्का सा लुमिनेंस को करूँगा यहाँ पे कम, और यहाँ से मैं हल्का सा इसको ब्लेंडिंग करूँगा, ठीक है। तो मैं ज़्यादा ब्लेंडिंग रखूँगा, मैं अट्ठावन के पास रखता हूँ, और बैलेंस में अच्छे से मैं यहाँ पे कम कर दूंगा, ठीक, इस तरीके से, जिससे हमारे फोटो का पूरा मूड चेंज हो जाएगा। फिर हमारा थर्ड सर्कल जो हमारा हाईलाइट, हाईलाइट में आपको कौन सा कलर रखना है, तो गाइस सबसे पहले तो आप लोग ये समझ जाओ ना, ना कि ये ट्रेंड चल रहा है अभी डुअल टोन का, ठीक है। तो आप अपने फोटो में डुअल ही टोन रखो तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे सिंपल यहाँ पे क्या करेंगे, तो आपको बस प्रैक्टिस करना है, ठीक है। और यहाँ पे मैं सिंपल इसको ऐसे ही रह, रहने देता हूँ, मैं हल्का सा पिंक, जिससे हमारे फोटो में लगे कि एकदम शाम का टाइम है और सनसेट भी आ रही है। और हमारा देखो मैंने यहाँ पे शैडो में ब्लू रखा कि क्योंकि मेरे को पहले से ही येलो चाहिए था और येलो और ब्लू का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है, ठीक है। और ये रहा हमारा ग्लोबल, तो ग्लोबल को मैं सिंपली यहाँ पे यूज़ नहीं करता हूँ। अगर आपको इसको यूज़ करना है तो यूज़ आप कर सकते हो, इसलिए क्योंकि ग्लोबल मतलब पूरे फोटो में आप कौन सा कलर रखना चाहते हो ये ये डिसाइड करता है। इसके बाद आपको यहाँ से करना डन। फिर आपको सिंपल यहाँ पे इस वाले ऑप्शन में जाना और हल्का सा क्लैरिटी में फोटो का रखूँगा और यहाँ से विनिएट को मैं हल्का सा करूँगा कम, और ये देखिए इतना हो चुका है। फिर मैं मिड पॉइंट को हल्का सा यहाँ पे करूँगा माइनस, जिससे पूरा हम, हमारा जो इफेक्ट है सब अपना मॉडल पे जाए। फिर आपको यहाँ पे से हल्का सा शार्पनेस रखना है अपना फोटो का। तो ये देखिए इतना हो चुका है हमारा फोटो। अगर इसका देखो बिफोर, तो बिफोर का फोटो मतलब देखो, और ये देखो आफ्टर, मतलब कितना कमाल का आपके फोटो में कलराइज हो चुका है। और मैं आपको दिखाता हूँ, आप इसमें एक और चीज़ यूज कर सकते हो, वो ये कि आपको अपने फोटो में हल्का सा मूडी टोन रखना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हल्का सा अपने फोटो में मूडी टोन रखूंगा। तो ये देखिए डन हमारा हो चुका है। तो ये देखिए आपके फोटो में हल्की हल्की साइड साइड से फेड आ रही है, जो बिल्कुल अमेजिंग लग रही है। अगर अगर हम लोग इसका यहाँ पे सॉरी अगर हम अगर अगर हम लोग इसका यहाँ पे जाके अगर हिस्टोग्राम अगर हम लोग चेक करें तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट है हमारा हिस्टोग्राम। तो भाई जिन लोगों को नहीं पता है कि हिस्टोग्राम कैसे चेक किया जाता है, तो गाइज इस वाले वीडियो को जाओ जल्दी से देखो, आप लोगों को पता चल जाए कि हिस्टोग्राम चेक करके कैसे आप अपने फोटो को एडिट कर सकते हो, ठीक है। तो फिर हम लोग यहाँ से इसको करेंगे क्लोज, और हल्का सा मैं सेलेक्ट टूल का यहाँ पे हेल्प लूंगा। तो जाऊंगा मैं इस वाले टूल पे और यहाँ से मैं सिंपल यहाँ पे करूँगा यहाँ पे लाइनर, और यहाँ पे अगर आपको ये वाला वर्जन चाहिए अनलॉक्ड तो आप लोग कमेंट करना, मैं इस पर वीडियो लेके आ जाऊँगा। तो जिस तरह तरह तरफ से ला, लाइट आ रही है, सनसेट आ रही है, मैं हल्का सा उधर करूँगा प्लस, जिससे क्या होगा कि लगे कि पूरा आपके यहाँ पे लाइट आ रही है। और ये देखिए आपकी फोटो कितनी कमाल की अमेजिंग एडिट हो चुकी है। अगर आप इसका देखो बिफोर एंड आफ्टर, बहुत कमाल की आपकी फोटो यहाँ पे लग, लग, लग रही है। तो गाइज ये हो चुका हमारा पहला, तो आ, आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। अब मैं आपको एक सिंपल एक फोटो पे दिखा देता हूँ एडिट करके जल्दी से कि कैसे आप एक सेकंड फोटो पे भी इसको यूज कर सकते हो। So guys let's go. Guys जैसे ये हमारा एक मॉडल का पिक्चर है सिंपल, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इस वाले फोटो का बेसिक एडजस्टमेंट करेंगे जैसे हम लोगों ने पिछले वाले पिक में किया था, ठीक है। तो हल्का सा एक्सपोजर को करेंगे यहाँ पे माइनस, कॉन्ट्रास्ट को हल्का सा लेके जाएंगे माइनस, और जो हाईलाइट है हमारा हाईलाइट को भी हम लोग यहाँ पे करेंगे माइनस, और जो शैडो है शैडो को हल्का सा प्लस करेंगे, और व्हाइट को भी हल्का सा हम लोग यहाँ पे करेंगे माइनस, और ब्लैक को वा, वा, वापस लेके आएंगे। तो सबसे पहले आपको पता था कि पहला स्टेप आपको अपने फोटो में स्मूथ करना है, तो हम लोगों ने स्मूथ कर दिया, डल पार्ट्स जितने भी थी वो भी एकदम सही हो चुकी हैं। फिर आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे जाना है कलर्स में, और आपको अपने फोटो का मूड यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो मैं ये यहाँ पे रखता हूँ ब्लू हल्का सा, ठीक है, और ब्लू भी ठीक है, येलो भी ठीक है, तो हल्का सा येलो ही रखते हैं हम लोग। और टिंट को मैं हल्का सा यहाँ पे करूँगा कम, फिर वाइब्रेंस को मैं यहाँ पे करूँगा इंक्रीज, और यहाँ से सेचुरेशन को आपको पक्का से पक्का माइनस रखना है, ठीक है। फिर आपको चले जाना है सिंपल इस वाले टूल में, और यहाँ पे जो सेकंड कलर होता है वो हमारे स्किन का होता है, तो हल्का सा लुमिनेंस को मैं करूँगा इंक्रीज, और यहाँ से सेचुरेशन को माइनस, ठीक है। और हल्का सा ब्राइटनेस हम लोग इसका सेचुरेशन यहाँ पे करेंगे इंक्रीज, और हल्का सा टील कलर देंगे। और ये देखिए हमारा फोटो बिल्कुल टील एंड ऑरेंज हो चुका है। फिर आपको इस वाले टूल में जाना है और हल्का सा मैं ब्लू की तरफ इसको लेके जाऊंगा, और इसका लुमिनेंस मैं यहाँ पे करूँगा माइनस, और इसको करूँगा बैलेंस, और यहाँ पे मैं इसको सिंपल यहाँ पे येलो की तरफ लेके जाऊंगा, ठीक है। ब्लू एंड ऑरेंज का कॉम्बिनेशन बहुत कमाल का होता है गाइज, तो हाईलाइट में और मिड टोन में अगर आप इसको रखते हो तो बहुत कमाल का आपका फोटो लगेगा। और हल्का सा मैं इसको ब्लेंडिंग करूंगा, तो ब्लेंडिंग में रखता हूँ सिंपल कम, और यहाँ पे मैं हाईलाइट में सिंपल यहाँ पे रखूंगा इस वाले टोन को, सिंपल हल्का सा ब्लू टोन। और ये देखिए फोटो हमारी कमाल के यहाँ पे एडिट हो चुकी है, डुअल टोन आपके फोटो में आ चुका है। फिर हम लोग यहाँ पे सिंपल जाएंगे इस वाले टूल में, क्लैरिटी को इंक्रीज करेंगे और विनिएट को हल्का सा करेंगे कम, और यहाँ से जाकर हम लोग सिंपल यहाँ पे क्या करेंगे, शार्पनेस को करेंगे इंक्रीज। तो देख सकते हो आपकी फोटो एक क्लिक के अंदर कितने कमाल की एडिट हो चुकी है बिफोर एंड आफ्टर। तो आपको बस फोटो सेलेक्ट करना है, आपको फोटो लेना है, प्रैक्टिस करना है, आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी हो। सो गाइस आज के लिए इतना ही। So guys bye bye.